तो चर्चा करते हैं, कंप्यूटर में आते हैं, हमारी चर्चा है काफ़ी महत्वपूर्ण। Chauhan Academy application Download करके जो तमाम क्लासेस, सबकी क्लासेस को ज्वाइन करिए, लीजिए, खूब सारा पढ़ाई करिए। करो मेरा बैच जरूर ज्वाइन कर लेना। आइए, अगर हम चर्चा करें इसमें तमाम चीज़ों के बारे में तो हम पढ़ते हैं कार्य पद्धति के आधार पर। आज हम बात कर रहे हैं कंप्यूटर को बदलाव, क्योंकि कंप्यूटर का जो ब्रीफ हम कर चुके हैं पिछली क्लास में, थोड़ा बहुत जान चुके हैं कंप्यूटर है क्या, कंप्यूटर में होता क्या है और तमाम चीज़ें। तो कार्य पद्धति का कंप्यूटर का चर्चा करें, एनालॉग कंप्यूटर पहला क्या हमारा एनालॉग, दूसरा है डिजिटल कंप्यूटर, फिर है हाइब्रिड कंप्यूटर। तो तीन प्रकार के कंप्यूटर है कार्य पद्धति के आधार पर। एक एक करके मैं अब चर्चा करता हूँ। आकार और कार्य के आधार पर एक है मेन फ्रेम कंप्यूटर, एक है मिनी कंप्यूटर छोटे होते हैं, एक है माइक्रो कंप्यूटर और एक होता है हमारा सुपर कंप्यूटर। ठीक है, ये है आकार कार्य के आधार पर। अच्छा, मेन फ्रेम कंप्यूटर क्या होता है, आकार में बहुत बड़े होते हैं, बहुत बड़े, और इनकी जो क्षमता होती है बहुत अधिक होती है। इनमें अधिक मात्रा का डाटा तीव्रता से प्रोसेस करने की क्षमता होती है। इसका उपयोग बड़ी कंपनियां, BANK, सरकारी विभाग, सेंट्रलाइज कंप्यूटर सिस्टम में रूप है। मतलब आप ये समझिए, आप अपने घर में प्रयोग नहीं करते मेन फ्रेम कंप्यूटर, क्योंकि आपको पता चलेगा कई कमरे का तो प्रयोग करने लगेगा। यह 24 घंटे कार्य कर सकते हैं, इन पर सैकड़ों यूजर्स एक साथ काम कर सकते हैं। इसलिए जो बड़ी जगहों पर इनका प्रयोग किया जाता है मेन फ्रेम कंप्यूटर, याद रखना कहाँ पर किया जाता है मेरे को। They are very large in size as well as their storage capacity is also high. They have the ability to process large number of data rapidly, बहुत फास्ट करते हैं। तो they are used by big companies, banks and government departments as a centralized computer system. एक बड़ा सा सेंट्रलाइज कंप्यूटर होता है, उससे छोटे छोटे कंप्यूटर जुड़े होते हैं। It can work refund the clock and hundreds of users can work on the them simultaneously, right. तो दिमाग रखेंगे मेन फ्रेम ये इस प्रकार से होता है। देख रहे हैं आप, ये हमारा है मेन फ्रेम कंप्यूटर। अब ये चर्चा करेंगे। अब मेन फ्रेम कंप्यूटर बना है, अब ये सोचा अपने घर में रख के इसे चला सकते हो, काहे चलाओगे, करोगे क्या इसका मेन फ्रेम कंप्यूटर? आइए, 1951 में एक चर्चा होती है जब यूनिवेक, Universal automatic computer main frame computer पहली बार शुरुआत जो की थी यूएसए में जे प्रेस्पर एक्कार्ट और एक व्यक्ति था जॉन मैकली, इनके द्वारा विकसित किया गया था। और ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम को उपयोग करके 64 बिट का प्रयोग करते थे और आईबीएम मेन फ्रेम कंप्यूटर के लिए तैयार किया जाता था। इसे आईबीएम संगठन द्वारा डिजाइन किया गया था। दुनिया के सबसे बेहतर कंप्यूटर शुरुआती तौर पर एक कंपनी का कब्जा था, इसका नाम था आईबीएम। इसका कब्जा था आईबीएम। ये याद रखिएगा। इसी कंपनी में एक छोटी सी नौकरी करते थे कौन, जिनका नाम था, आपको जानते हैं, बिल गेट्स। इस कंपनी ने उन्हें ऑफर भी दिया था कि तुम अपनी चिप हमें बेच दो, माइक्रो प्रोसेसर, और हम जो है तुम्हें अच्छा खासा पैसा देंगे। और कहा जाता है ना, जिसको इतिहास लिखना होता है वो कुछ अलग होता है। बोले नहीं बेचूंगा, बाहर गए, अपनी खुद की कंपनी खड़ी की, इतने बड़े हुए कि कई आईबीएम खरीद सकते थे। ठीक है, अपना इतिहास आदमी खुद लिखता है। चलिए यहाँ चर्चा करें, मेन फ्रेम कंप्यूटर को एक नेटवर्क के माइक्रो कंप्यूटर से जोड़ा जा सकता है, बिल्कुल जोड़ सकते हैं इसमें। दूसरा है सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर जानते हैं आप लोग, सुपर कंप्यूटर क्या होता है? सुपर कंप्यूटर एक ऐसा कंप्यूटर जिसका परफॉर्मेंस जनरल पर्पस वाले कंप्यूटर तुलना में बहुत हाई लेवल, बहुत ज़्यादा हाई लेवल। मौसम वैज्ञानिक जो होते हैं ये तमाम ये लोग प्रयोग करते हैं इसका। ठीक है, Ranita Bhuria good morning, Namrata Mishra good morning, good morning. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं और ये बड़ी गणनाओं करने के होते हैं। सुपर कंप्यूटर की परफॉर्मेंस की समानता मिलियन इंस्ट्रक्शंस प्रति सेकंड के बजाय फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन प्रति सेकंड में पाया जाता है। मतलब अगर इसको हम नापते हैं तो हम इसको ये मिप्स नहीं नापते, इसको क्या नापते हैं हम, इसमें फ्लॉप से नापते हैं। कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा है कि जो हम सुपर कंप्यूटर को जो मापते हैं कि इसकी स्पीड कितने से नापते हैं, फ्लॉप। फ्लॉप्स का मतलब होता है हमारा फ्लोटिंग पॉइंट, फ्लोटिंग फ्लोट क्या बोलते हैं, फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेटिंग प्रति पर सेकंड में मापा जाता है। ये किसके लिए हमारा, सुपर कंप्यूटर के लिए। तो सुपर कंप्यूटर आपको बता दिया मैं, बहुत बड़े बड़े होते हैं, बहुत लार्ज होते हैं। थोड़ा सा ये है सुपर कंप्यूटर, देख रहे हैं आप, ये है सुपर कंप्यूटर, आप देखेंगे बहुत शानदार तरीके से। ठीक है, तो अगर हम चर्चा करें तो अगर हम बेसिक तौर पर देखें तो ये देख रहे हैं आप यहाँ से लेकर वहां तक, और वो ये सुपर कंप्यूटर रखे हैं दुनिया के ऐसे सुपर कंप्यूटर आईबीएम ने तो बहुत शुरुआती तौर पर बनाए थे। और सब सुपर कंप्यूटर का मतलब ही होता है कि बड़ी बड़ी गणनाओं करने के लिए, मौसम विज्ञान की गणना करना है, तमाम करना है, उपग्रह के लिए, सैटेलाइट के लिए, ये सब चीज़ों के लिए वहाँ प्रयोग किया जाता था हमारा सुपर कंप्यूटर, बहुत इंपॉर्टेंट। जब सुपर कंप्यूटर को डेवलप किया गया था तो उनकी स्पीड आज के सुपर कंप्यूटर बहुत कम थी, लेकिन 2017 के बाद से ऐसे सुपर कंप्यूटर बनाए गए जिन्होंने बहुत अधिक, मतलब आप समझो पहले एक फ्लॉप्स होती थी, अब हो गई है 1017 से अधिक फ्लॉप्स, मतलब 100 मेटा फ्लॉप, 100 फ्लॉप से अधिक स्पीड के साथ परफॉर्मेंस देते हैं। बड़े बड़े कंप्यूटर हो गए हैं सुपर कंप्यूटर, और सुपर कंप्यूटर दुनिया सबसे फास्ट कंप्यूटर है। ठीक है, जो बड़ी मात्रा में डेटा को बहुत तेजी से क्या करते हैं लोग, प्रोसेस करते हैं।
इसके अलावा एक और काम है, सुपर कंप्यूटर हजारों प्रोसेसर लगे होते हैं जो प्रति सेकंड अरबों खरबों कैलकुलेशंस कर सकते हैं। तभी ना वो बता देते हैं, मौसम विज्ञान इतना तेजी से गणना करता है, इतना तेजी से गणना करता है, आपका कंप्यूटर तो ब्लास्ट हो जाएगा। तब ना बताता कि हाँ आज जो मौसम का वैज्ञानिक इस प्रकार से होना है, यहाँ की घटना इतनी होनी है। छोटे मोटे थोड़ी ना, बहुत पुराने आंकड़े नए आंकड़े सबको प्रोसेस करके फिर इस फाइनल चीज़ में पहुँचते हैं। तो these are the most important. इसके अलावा चर्चा कि इनको पैरेलल कंप्यूटिंग के ग्रिड से क्लस्टर सिस्टम में डेवलप किया जाता है। आप देख रहे हैं कंप्यूटिंग करता है कि मशीन एक नेटवर्क में अलग अलग सीरीज है, तो आप देखें सुपर कंप्यूटर एक सीरीज बना के जोड़ा जाता है ताकि एक दूसरे को क्या कर सके, सपोर्ट कर सके। और बहुत प्रोसेसर इसमें लगे होते हैं और सिस्टम में कई प्रोसेसर का यूज़ करते हैं। अगर सुपर कंप्यूटर साइज की बात की जाए तो अन्य कंप्यूटर तुलना में सबसे बड़े होते हैं, सबसे ज़्यादा होते हैं, सबसे ज़्यादा हैवी होते हैं। सुपर कंप्यूटर की कीमत बहुत अधिक होती है, लगभग दो लाख डॉलर, मतलब सौ मिलियन डॉलर तक आप पाएंगे इसकी। खरीद पाओगे? अब क्या करो, खरीद के करोगे क्या? खरीद के क्या गेम खेलोगे? सर मुझे सुपर कंप्यूटर चाहिए, एक बच्चा बोला, मुझे फ़ोन किया, बोला हाँ सर। बोला वो सुपर कंप्यूटर बच्चा मांग रहा है। हम बोले किसका? छोटे बच्चे सुनो को सुपर कंप्यूटर स्कूल में सुना दुनिया सबसे अच्छा कंप्यूटर मांग। तो बोले वो Bhopal से बेटा एक सुपर कंप्यूटर लेते हैं ना। हम बोले किसके लिए? बोले बच्चे के लिए। बोला पैसा आपने कितना भेजा? बोला आ जाएगा तीस पैंतीस हज़ार में आ जाता है, अच्छे से अच्छा कंप्यूटर तो सुपर ऊपर क्या है? बोला बहुत बढ़िया। बोला चचा धन्य है आप, धन्य है आपका बच्चा। पर ज़िंदगी में होता है ना कि आप लोगों को अगर टैकल करना आता है आपसे, और मैं हूँ नेता आदमी, मुझे टैकल करना बहुत अच्छे से आता है। मैंने क्या किया, मैंने बोला ठीक है भेज दीजिए चचा, आज एक नया आया सुपर कंप्यूटर बहुत खतरनाक। बोले हाँ। बोले लेकिन वो पचास हज़ार का आ रहा है। बोले हाँ ठीक, पचास हज़ार रुपये मुझे भेजे। मैं यहाँ से स्टिकर स्टिकर खरीदवाया, उस पर लिखवाया स्टिकर चपकवाया सुपर कंप्यूटर, और एक और लिखा दुनिया का सबसे बेहतर कंप्यूटर, उसको स्टिकर वगैरह चपकवाया और बढ़िया आराम से जो लैपटॉप होता है उसी के साइज़ का बना करके और बाकायदा ले गया और बताइए ये रहा आपका सुपर कंप्यूटर। बच्चे ने पढ़ा, <clears throat> पाँचवीं क्लास का बच्चा सुनते पढ़ा सुपर कंप्यूटर। पूरे स्कूल में जाके खबर फैल गई उसके घर में क्या है सुपर कंप्यूटर। लोगों को देखने का तांता लग गया सुपर कंप्यूटर। एक बदमाश बच्चा दसवीं क्लास का भी आ गया, बोले ए लैपटॉप ले करके सुपर कंप्यूटर्स को बना दिए, सुपर कंप्यूटर कहते हैं। वो बच्चा फिर रोने लगा, यार ये सुपर कंप्यूटर नहीं है, सुपर कंप्यूटर नहीं है। तो बस सुपर कंप्यूटर आप लेकर के अब गेम, अब वो बच्चों को क्यों चाहिए कि उस बच्चों को क्या खेलना है, गेम खेलना है, पबजी खेलना, ताकि भविष्य में आके सब्जी बेचे, ठीक है, ताकि ये सब चल। क्योंकि आप लोग ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, जिनको नहीं पता हो कंप्यूटर का प्रयोग करने, उसका सबसे ज़्यादा प्रयोग क्या करते हैं, गेम खेलना, यूट्यूब पे वीडियो चलाना, या कि यूट्यूब पे पिक्चर देखना, ये आता काम सबसे ज़्यादा, ठीक है।
तो ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सुपर कंप्यूटर कीमत बहुत ज़्यादा महंगी होती तो सबके बस की बात नहीं लेना, ध्यान रखना इस बात को। सुपर कंप्यूटर विकास कैसे होता है, शुरुआत की बात करते हैं तो 1960 के दशक में लॉन्च किया गया था और एक मैनचेस्टर विश्वविद्यालय में एटलस के साथ सेम्योर रॉजर क्रैरी सबसे पहला व्यक्ति था जिसने इसको डेवलप किया था। 1900 लगभग चार साल के बाद चौंसठ में क्रे C D C six six double zero design किया गया, जो दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर था। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा आपसे, पूछेगा तो याद रखना, दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर कौन था? Cray C D C double six double zero design किया गया था, दुनिया का पहला था। इसे वैक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर का यूज़ किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट होता हमारे लिए, ठीक है, ये दिमाग रखने का प्रयास करते हैं। इसके अलावा चर्चा करें 1980 के दशक की बात करते हैं तो कम बहुत क्षमता वाले कंप्यूटर आने लगे, प्रोसेसर आने लगा। और जब एक साल नब्बे, दस साल के बाद नब्बे की बात करें तो यूएसए ने और जापान में हजारों प्रोसेसर वाले सुपर कंप्यूटर डेवलप किए, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देने लगे। बीस सदी के अंत तक दुनिया भर में हजारों ऑफ द सेल्फ प्रोसेसर के साथ बड़े पैमाने पर सुपर कंप्यूटर डेवलप किए जाने लगे। और धीरे धीरे करके आज की अगर चर्चा करें इक्कीस सदी में साठ हज़ार से अधिक प्रोसेसर वाले सुपर कंप्यूटर बनाए गए हैं, जिनकी स्पीड फेटा फ्लॉप तक पहुंच गई है और परफॉर्मेंस तो जानते हैं आप लोग बहुत ज़्यादा है। अब ये ज़माना किसका आ चुका है आपको पता ना, रोबोट का ज़माना आ चुका है, तो कंप्यूटर क्षमता तो बढ़ेगी बढ़ेगी ना। दुनिया का सबसे चलने वाला कंप्यूटर फुगागू किसने बनाया है? जापान ने। भारत के सबसे तेज कंप्यूटर परम सिद्धि, क्या नाम था? परम सिद्धि। क्या था? परम सिद्धि। विश्व के 500 सक्सेस सुपर कंप्यूटर की सूची में तिरसठवां स्थान हमारा क्या है? भारत का। परम सिद्धि की कुल कंप्यूटिंग क्षमता जो है 5.267 फेलाफ्लॉप, ठीक है, ये दिमाग रखेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। परम सिद्धि, परम सिद्धि जानते हैं, फिर उसके बाद आया परम शिवाय, उसके बाद आया परम प्रवेग, उसके बाद आया हमारा परम एट, फिर आया परम सिक्स, परम नाइन और परम, ये सारे हमारे कौन है? कंप्यूटर के वर्जन है। और कौन से कंप्यूटर? Super computer. परम पद्मा सबसे भी लेटेस्ट है, परम युवा आया, परम ईशानी, परम ब्रह्म, नाम क्या है? परम ब्रह्म। डालना गूगल पर डालना परम ब्रह्म, तो उसमें डालना कंप्यूटर डाल देना जरूर नहीं तो पता परम ब्रह्म परमेश्वर बताने लगे, ठीक है, खतरनाक हो भी। चलिए, इसके बाद आता हमारा मिनी कंप्यूटर। मिनी कंप्यूटर चर्चा करते हैं आप तो छोटा होता है, कम खर्चीला होता है, शक्तिशाली होता है और पर्सनल कंप्यूटर अधिक महंगा, अधिक शक्तिशाली होता है। तो मिनी कंप्यूटर उपयोग वैज्ञानिक और इंजीनियरिंग जो है संगणक लेन देन के लिए करते हैं, प्रोसेस के लिए करते हैं, फाइल प्रबंधन के लिए करते हैं, डेटा के लिए करते हैं। तो कंप्यूटर के एक अलग वर्ग है मिनी कंप्यूटर, जो 1950 के अंत से शुरू हुआ और धीरे धीरे करके 1960 को अच्छी लोकप्रिय बनाया और वही आगे चल के जो अलग पर्सनल कंप्यूटर, वर्क स्टेशन, छोटे मध्यम, आप लोग बहुत प्यार से इसको कहते हैं पीसी। क्या कहते हैं? पीसी। जरा देना अपना पीसी इस्तेमाल करने को। जैसे आप किसी साइबर कैफे में जाए, क्या बोलो उस वाले पीसी में बैठ जाओ। पीसी का मतलब है पर्सनल कंप्यूटर, आपके लिए है, अपने के लिए है, अपने आप व्यक्तिगत चार चार चीज़ें रखते हैं, बाकी चीज़ों को रखते हैं। ये आप देखेंगे पूरी दुनिया है आपका। ये जितने आप बच, आप देख रहे हैं सब पर्सनल कंप्यूटर के उदाहरण हैं, जिसमें आपका ये भी चीज़, ठीक है।
ठीक है। और क्लास के अंत में, जब क्लास के अंत में मैं आप लोगों के करंट अफेयर बताऊंगा कि वर्तमान में आज सबसे ज़्यादा सुपर कंप्यूटर फास्ट कौन है, अमेरिका है कि चीन है कि जापान है। याद रखना अमेरिका से भी तेज चलता है चीन, चाइना। मैं बताऊंगा आपको पूरी घटना बताऊंगा, घटनाक्रम बताऊंगा। अमेरिका अब धीरे धीरे खत्म हो रहा है, अमेरिका का टैलेंट धीरे क्या हो रहा है बेटा, खत्म हो रहा है। अमेरिका को जितना करनी थी प्रसिद्धि खूब कर लिया। अब अमेरिका की जगह जो अमेरिका का ऑप्शन बन के, विकल्प बन के तैयार हो रहा है वो है चाइना। भारत को लगा था कि भारत बनेगा, लेकिन भारत बर्बाद होता जा रहा है। भारत बर्बाद कैसे होता जा रहा है? भारत का जो बेस्ट ब्रेन है बर्बाद होता जा रहा है हिंदू मुस्लिम के चक्कर में। सरकारें इस प्रकार से आ रही हैं कि हिंदू मुस्लिम को मतलब बाकी तमाम चीज़ों को लड़ाना, बाकी चीज़ें करना, उनके अंदर घृणा भरना, द्वेष भरना, तो जो नई नई प्रजाति है उसके बीच में सब चीज़ें करना। तो उसका सही फायदा कौन उठा रहा है? अमेरिका उठा, सॉरी चाइना उठा रहा है। तो चाइना का जो इंडस्ट्री बहुत डेवलप हो रही है। और आप खुद सोचें कि मध्य प्रदेश में आप रह रहे हैं, आपको पता है मध्य प्रदेश जो है लगभग, मैं एग्जाम्पल के लिए मानूँ तो लगभग भारत की दस परसेंट जनसंख्या अप्रॉक्स संभालता है। और एजुकेशन का हाल देख लीजिए, बंटा हाल है पूरा, खराब है, बस स्थिति है। तो हमारे यहाँ से वैज्ञानिक कैसे निकलेगा? निकल ही नहीं सकता। हमारे यहाँ से ज़्यादा ज़्यादा क्या निकलता है? ग्रेजुएशन post graduation के Constable एसआई निकलता है। क्या निकलता है? Constable एसआई। और जो एसआई अगर बन गया तो समझ ले वैज्ञानिक का बाप है वो, ठीक है, क्योंकि हमारे दिमाग में छाप दिया गया है पढ़ो लिखो, और पढ़ने लिखने के बाद कुछ भी करो, Constable की नौकरी लेकर के डंडा लेके लट लेके खड़े हो जाओ। विज्ञान का कोई रुचि ही नहीं है, विज्ञान को बढ़ाने कोई संसाधन ही नहीं है। और उसकी वजह है क्योंकि विज्ञान की रुचि बढ़ती स्कूल और कॉलेज से, जहाँ पर ना तो लेक्चरार है, घटिया प्रवृत्ति वाले पहुँचे हैं, संविदा कर्मियों को रख करके पढ़ाई की जा रही है, जिनका ध्यान इस पर कम होता है कि पढ़ाना, उनको इस बात का ध्यान होता है कि सैलरी से मेरा घर चलेगा कि नहीं चलेगा। तो ज़्यादातर संविदा कर्मचारी क्या करते हैं स्कूलों के, स्कूल में पढ़ाने के बाद सीधे भागते हैं क्या ट्यूशन पढ़ाने के लिए। सुबह से छः बजे, मेरे यहाँ गांव में एक टीचर है संविदा कर्मी, वो सुबह छः बजे से निकलते हैं भाई साहब और रात को नौ बजे एंटर करते हैं घर में। तो किसी ने एक दिन मुझसे पूछा कि आपके आचार्य जी हैं? बोले हाँ। उनके कितने बच्चे? मैं बिल्कुल नहीं है बच्चे। बोले क्यों? मैं सुबह अब निकलते हैं सब छः बजे, रात में आते हैं दस बजे। तो भाई बच्चों को पैदा करने के लिए समय चाहिए ना, उनका तो समय इसी में गुजर रहा है कि भैया इस समस्या में कि खान पान चल पाएगा नहीं चल पाएगा। बड़े मुश्किल से बच्चे लोगों ने समझाया भाई इतना मत पढ़ा, बर्बाद हो जाएगा। तो टैलेंट जो है खत्म। तो अब जो अमेरिका की जगह लेने वाला है वो लेने वाला कौन? चाइना। बहुत पैसा है चाइना के पास, बहुत।
नहीं देखा श्रीलंका को तबाह कर दिया, ड्रैगन है वो ड्रैगन खा लेगा, बहुत खतरनाक है ना। भारत को अभी सोचना पड़ेगा, भारत को अभी ये विश्वगुरु बस क्या होता है, सरकार कह देती विश्वगुरु फिशगुरु विश्वगुरु विश्वगुरु ऐसे बनेगा, जात पात ऊंच नीच तथा कथित चीज़ें, ये कहते विश्वगुरु। हम ससुरा आज से चार हज़ार साल पुरानी चीज़ को उतार नहीं पा रहे अपने दिमाग से। हम इस भ्रम में जी रहे हैं कि हम उच्च जाति हैं कि निम्न जाति हैं, इसी भ्रम से नहीं उतर पा रहे हैं। बच्चा विज्ञान की कथा कम, कथावाचकों के यहाँ ज़्यादा भिड़ता है। लोग कहते हैं कि इससे समाज भला हो रहा है, भला नहीं हो रहा, समाज की दुर्गति हो रही है, क्योंकि हम कल्पना में जी रहे हैं। नहीं समझ में आया? हम कल्पना में जी रहे हैं। और कमाल की बात है, अपने साथ साथ छोटे छोटे बच्चों को भी लेके जाते हैं, चलो तुम भी कथा सुनो। तो रामचंद्र ने क्या किया, हाँ मिटाया उठाया धनुष मारा रावण के। अरे तो क्या हुआ, तुम अपने अंदर के रावण कब मारोगे, तुम विज्ञान कब पैदा करोगे अपने अंदर? कमाल की बात है। इसलिए कहा जाता है ना कि जहां वैज्ञानिकों की जगह, जिस देश में वैज्ञानिकों की जगह कथावाचकों का स्वागत होने लगता है, मंत्री से लेकर मिनिस्टर तक, वो देश वो राज्य तबाही की स्थिति पर आ जाता है। पता है ना, ये मॉडर्न एज है बेटा। हम एक नई तबाही की ओर जा रहे हैं, मानसिक गुलाम की ओर जा रहे हैं, जहां हमें सम्मान करना चाहिए बड़े बड़े वैज्ञानिकों का, बड़े बड़े जो रिसर्च करने वालों का, तो वो कहाँ है बेचारे, उनको कोई जानता ही नहीं है। और हम किधर लेके जा रहे हैं तो कॉल्ड राजनीति के लिए कि वोट मिल जाए, टुच्ची राजनीति कहलाती इसको कहते हैं। आइए खैर मैं बोलने लगता फिर बहुत खतरनाक बोलता हूँ, आते हैं। तो ये हमारा है डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, नोटबुक है, हाइब्रिड है, तो ऑल दी चीज़ें। अगर मैं और चर्चा करूँ इसमें माइक्रो कंप्यूटर, आपने सबने देखा होगा माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर क्या होता है? अब जैसे हम दो क्या, हमने दो चीज़ें चर्चा की, एक चर्चा की सुपर कंप्यूटर। तीन चार क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। सबसे पहला है कि सुपर कंप्यूटर क्या है, दूसरा क्वेश्चन सुपर कंप्यूटर सबसे पहले बना कहाँ से, तीसरा है कि भारत का सुपर कंप्यूटर कौन सा है, और चौथा है कि applications of super computer, super computer के क्या प्रयोग होते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा क्या, मिनी कंप्यूटर की बात करते हैं। अब बात है माइक्रो कंप्यूटर, और माइक्रो का मतलब होता है छोटा कंप्यूटर, जिसमें सीपीयू के स्थान पर हम माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल करते हैं, और माइक्रो कंप्यूटर के एक व्यक्ति के उपयोग के लिए डिजाइन किया जाता है। मतलब आप देखेंगे, अगर आप चर्चा करें, जैसे ये हमारा कंप्यूटर का देखिए, ये सीपीयू अलग रखा है, ये ये माइक्रो कंप्यूटर नहीं।
माइक्रो कंप्यूटर वो कंप्यूटर होता है, आप देखेंगे कि उसी के अंदर जो है आपकी चीज़ें डाली होती है, इंस्टॉल की होती है। तो माइक्रो कंप्यूटर एक पुराना शब्द है और उसके स्थान पर जो है हमारे पास जो है पर्सनल कंप्यूटर इस्तेमाल किया जाता है। मतलब अगर मैं लैपटॉप की प्रयोग करूँ, ठीक है, अगर हम बात करके देखें लैपटॉप की बात करें तो ये बहुत शानदार चीज़ है और हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है इसे, क्योंकि जो पर्सनल कंप्यूटर होते हैं, जो जो चर्चा करते हैं, जैसे लैपटॉप की बात करते हैं, so this right, तो there is a small computers we use in our many life, right. तो in a person, in individual, any individual use this kind of computer, this kind of laptop in a life, because there is a no use of CPU as a hard copy, right? We use only micro computer. In in a micro computer we use what? Microchips होती है ना, तो बेसिक तौर पर माइक्रोचिप्स पूरा पूरा काम किसका करती है? सीपीयू काम करती है, क्योंकि सबसे बड़ा जो प्रोसेसर कौन है वो सीपीयू है। सीपीयू की वजह से कंप्यूटर साइज क्या होता है, बड़ा होता है। अगर उस फॉर्म में पूरे पूरे सीपीयू को छोटे साइज में कर दें तो क्या हो जाता है हमारा माइक्रो कंप्यूटर बन जाता है। This is the most important. चलिए आगे बढ़ते हैं अगर इसमें, तो आगे चलेंगे इसमें टाइप्स ऑफ माइक्रो कंप्यूटर बात करें, सबसे पहले हमारा डेस्कटॉप, और उसी को हम कहते हैं कि आपका पर्सनल कंप्यूटर कहते हैं। नोटबुक और लैपटॉप होता है, नोटबुक होते हैं, टेबल पीसी होता है, आप करते हो हैंडल करता है। आप देखेंगे आ, हमारे पास एक कंप्यूटर है, सिर्फ ये ये जो है आपका ये एक कंप्यूटर, इसी में सब कुछ है, इसी में पीसी है, इसी में तमाम चीज़ें हैं। बस आपको क्या चाहिए, अलग से आप जो है कीबोर्ड निकालिए, अपना कंप्यूटर चलाना शुरू करिए। तो ये जितने भी चीज़ें ये आपका एक प्रकार से माइक्रो कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर आप करते हैं। बताइए कोई दिक्कत, कोई दिक्कत है? हाँ, सब अलग अलग काम करने लगते हैं, अलग अलग काम चल रहा है धीरे धीरे करके। अब तो आपको पता होना चाहिए कि हर चीज़ एप्लीकेशन के थ्रू आ चुकी है, बहुत सारी चीज़ एप्लीकेशन थ्रू आ चुकी है। आइए यहाँ तक समझ आएगा सबके, कोई दिक्कत बता दीजिए, पूछ लीजिए। हम्म, क्या है कि मेरी बात सबको अच्छी भी नहीं लगती, बहुत सारे लोगों को ना पता है, ठीक है, वो हो जाता क्या, मैं पचता नहीं सबको, हजम नहीं हो सकता। अंबेडकर सबको हजम हुए थे, पेरियार सबको हजम हुए थे, नहीं हो सकता ना अंबेडकर, ना पेरियार, ना स्वामी विवेकानंद, हजम नहीं हो सकते लोग, क्योंकि ये संसार बड़ा अजीब है। ये संसार चाहता है कि उसके हिसाब से आप बोलो, तर्क मत करो, क्योंकि तर्क से डरने वाला संसार है। चलिए आइए एनालॉग कंप्यूटर की ओर चर्चा करते हैं। एनालॉग क्या होता है, इसके क्या करते हैं।
अच्छा, दिक्कत है कि मेरिट कब तक आ रही है, तो मेरिट की चर्चा करो और बाकी लोग अपनी आगे की तैयारी करें, ठीक है। एनालॉग कंप्यूटर जो है उपकरणों का कोई भी वर्ग जिसमें निरंतर परिवर्तनशील भौतिक मात्राएं, विद्युत क्षमता, द्रव दबाव, यांत्रिक गति, हल की समस्या, ये जो मात्राओं के तरीके को दर्शाया जाता है, एनालॉग कंप्यूटर कहलाता है। एनालॉग के कंप्यूटर होता क्या है, जैसे अगर चर्चा करें, प्रारंभिक स्थितियों के अनुसार बदला जाता था स्वतंत्र रूप से। मतलब अगर मैं इसकी चर्चा को एनालॉग के बारे में थोड़ा सा इसको देखिए, ये है एनालॉग कंप्यूटर, ये बहुत पहले की बात है, ठीक है। सबसे पहला जो कंप्यूटर आया था कुछ इस प्रकार से कंप्यूटर था, जिसका नाम क्या, क्या नाम था हमारा, एनालॉग कंप्यूटर। ये आप देख रहे हैं एनालॉग कंप्यूटर, देख के लग रहा है भगवान है क्या ये, ठीक है, लगता है इसी से जादू निकला था क्या, ठीक है। तो ये चीज़, ये एनालॉग कंप्यूटर था। एनालॉग के बाद आता हमारा डिजिटल कंप्यूटर। ये थोड़ा सा सही हुआ समस्याओं को हल करने में, कोई भी वर्ग, ठीक है, डेटा संचालित हो सकता था। और इसमें पहली बार बाइनरी कोड का प्रयोग किया गया, दो अंकों का, जिसे कहते हैं जीरो वन वन, इसे हम कहते हैं बाइनरी कोड का प्रयोग। अगर चर्चा करें इसमें, इन अंकों को उनको तुलना करना, हेर फेर करना, निर्देश बनाना, बड़ी मात्रा में व्यावसायिक डेटा करना, इसका काम हुआ और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। ये हमारा डिजिटल कंप्यूटर जो आप बेसिक तौर पर जानते हैं, वो था एनालॉग कंप्यूटर और ये हमारा डिजिटल कंप्यूटर। उसमें binary, analogue computer binary language नहीं थी, लेकिन इसमें क्या है, बाइनरी का प्रयोग, कोड का प्रयोग हो रहा है। ये डिजिटल कंप्यूटर, इसका हम प्रयोग करते हैं अपने घरों में प्रयोग करते हैं, व्यवसायिक स्तर प्रयोग करते हैं डिजिटल। हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होता है? ऐसे कंप्यूटर जो एनालॉग और डिजिटल दोनों तरह के कंप्यूटर का कार्य करने सक्षम होते हैं। हाइब्रिड का मतलब क्या है, दोनों का प्रयोग करते हैं हम लोग, किसका प्रयोग करें, दोनों का प्रयोग करने में लगते हैं, तो उसे हम कहते हैं हाइब्रिड कहते हैं, ठीक है। दूसरी चीज, कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिससे एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर हल नहीं करते, तो क्या करता है, हाइब्रिड करता है। क्या करता है, हाइब्रिड करता है। भाई तय है जो एडवांस कंप्यूटर होगा वो क्या करेगा, उससे ज़्यादा बेहतर तरीके से सॉल्व करेगा। जैसे पेट्रोल पंप पर एक लगी मशीन होती, याद है आपको, हार्ट बीट मापने वाली होती, ब्लड प्रेशर चेक करने वाली मशीन होती, ये सब काम कौन करता है, हाइब्रिड कंप्यूटर करते, ध्यान रखना। अब सोचिए हार्ट बीट कितनी शानदार नापता उसको, हमें मतलब डॉक्टर को कितनी आसान चीज नहीं। पहले डॉक्टर क्या करता था, हाँ, अब कुछ नहीं कर रहा, सीधे लगा है, सामने देख रहा है, प्रिस्क्रिप्शन लिख के डॉक्टर चला गया। कंप्यूटर, समझ रहे, ब्लड प्रेशर को नापना, तमाम चीज़ों को नापने के लिए। कुछ और देखते हैं हम इसमें। हाइब्रिड कंप्यूटर की कार्य क्षमता एनालॉग डिजिटल दोनों से अधिक होती है। इतिहास की बात करते हुए इसका पहला हाइब्रिड कंप्यूटर था हाईकॉम 250। क्या था? हाईकॉम 250 कंप्यूटर था, जिसे पैकार्ड बेल के द्वारा उन्नीस सौ इकसठ में बनाया गया था। इसने सबसे पहले काम शुरू किया हाइब्रिड की तरह, कुछ बनाया। उसका दूसरा आया हाईडैक चौबीस सौ था, जिसे ए आई के द्वारा उन्नीस सौ तिरसठ में रिलीज किया गया। ये सारे हमारे कंप्यूटर लीजिए।
कोई दिक्कत यहां तक समझा सबके? तो एक क्वेश्चन करके बताओ, इंटीग्रेटेड सर्किट संबंध कंप्यूटर किस पीढ़ी से? First, second, third, fourth. Question सीधे ऐसे पूछता है आपके एग्जाम में। कंप्यूटर द्वारा घटित मुख्य कार्य क्या है? Arithmetic, logical, storage. Micro processor switching device के रूप में किस पीढ़ी कंप्यूटर के लिए है? माइक्रो प्रोसेसर स्विचिंग डिवाइस के रूप में किस पीढ़ी कंप्यूटर के लिए है? कंप्यूटर का मस्तिष्क क्या है? प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर का मुख्य भाग क्या था? ठीक है, ये सारे क्वेश्चन इसी प्रकार के चीज़ें, ठीक है। कल मुलाकात करते हैं आगे की ओर, पढ़ते जाइए आप लोग जितना होता है। अब आजकल तो कंप्यूटर का बड़ा रोल हो गया भैया। SSC CGL ने एक बार इस बार जो है बच्चों को हिला के रख दिया। SSC CGL ने हिला के रख दिया, मतलब 60 नंबर का मेंस में कंप्यूटर, कितने नंबर का? 60 नंबर का, 20 क्वेश्चन आएंगे कंप्यूटर के, ठीक है, बहुत शानदार। हाँ, मैथ के मेंस में क्वेश्चन कम, सिर्फ 30 क्वेश्चन आएंगे मैथ के, बस बस 45 क्वेश्चन तो सिर्फ उसके हैं इंग्लिश के, 25 क्वेश्चन समथिंग कितने हैं आपके जीके के, तो बहुत अच्छा राहत इसी में आपको ला सकते हैं, अच्छा खासा कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, अपना ध्यान रखेंगे आप लोग, ठीक है। हम्म जी, सीजीएल बैच लॉन्च हो गया क्या? देखा आपने, लॉन्च हो गया, सीजीएल बैच लॉन्च हो गया भैया, सीजीएल बैच लॉन्च हो चुका है, उसको देख लेना आप लोग, ठीक है। Chauhan Academy application Download करके देख लीजिएगा, ठीक। कि शाम को क्लास होगी, ठीक है। चलिए सर बंद करिए।